रासायनिक साम्यावस्था के नियम। बहुत सी उत्क्रमणीय रासायनिक अभिक्रियाओं का अध्ययन करने के पश्चात नॉर्वे के दो वैज्ञानिक गुलबर्ग तथा बागे ने रासायनिक साम्यावस्था का एक नियम दिया। उस नियम के अनुसार उनका कहना था कि किसी उत्क्रमणीय रासायनिक अभिक्रिया में किसी अभिकारक की क्रिया करने की दर उसकी सक्रिय द्रव्यमान या उसके एक्टिव मास के समानुपाती होती है। यहाँ पर जो सक्रिय द्रव्यमान है उसे हम उसकी सांद्रता या मोलर सांद्रता भी कह सकते हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये जो सक्रिय द्रव्यमान है अभिकारकों के, उसे स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर रखकर दर्शाने की बात कही। इसी तरह से यदि हमारे पास कोई अभिक्रिया है A plus B is equal to या ए प्लस बी उत्क्रमणीय सी प्लस डी, यदि हमारे पास यह अभिक्रिया है तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमारे पास दो अभिकारक हैं ए तथा बी, यानी कि इस अभिक्रिया में ए के क्रिया करने की दर इसकी सक्रिय मात्रा यानी कि इसके सक्रिय द्रव्यमान के समानुपाती होगी। इसी तरह से अभिकारक बी के क्रिया करने की दर इसकी सक्रिय मात्रा के समानुपाती होगी। इसी तरह से क्योंकि पश्च अभिक्रिया के लिए जो अभिकारक होंगे वो होंगे सी और डी, इसलिए सी के अभिक्रिया की करने की दर इसकी सक्रिय द्रव्यमान के समानुपाती होगी और इसी तरह से डी अभिकारक के क्रिया करने की दर इसकी सक्रिय द्रव्यमान के समानुपाती होगी। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो अभिक्रिया की वेग या संपूर्ण अभिक्रिया का वेग होता है वह अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होता है। अब हम जानते हैं कि जो उत्क्रमणीय अभिक्रिया है उसमें दो अभिक्रियाएं हैं, अग्र अभिक्रिया तथा प्रतीप अभिक्रिया। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो अग्र अभिक्रिया का वेग होगा वह अभिकारकों ए तथा बी के सक्रिय द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती होगा। इसी तरह से जो प्रतीप अभिक्रिया का वेग होगा वह यहाँ पर क्योंकि प्रतीप अभिक्रिया के लिए अभिकारक सी एवं डी है, अतः सी एवं डी की सक्रिय मात्राओं सक्रिय द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती होगा। अब यदि हम सक्रिय यहाँ पर जो समानुपात है उसको हटाते हैं तो यहाँ पर हम एक स्थिरांक लगाएंगे। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि फॉरवर्ड रिएक्शन के लिए जो वेग स्थिरांक है यह बराबर होगा के एफ इंटू ए के सक्रिय द्रव्यमान गुणित बी के सक्रिय द्रव्यमान के। इसी तरह से जो बैकवर्ड रिएक्शन के लिए वेग स्थिरांक है या प्रतीप अभिक्रिया का वेग स्थिरांक है वह बराबर होगा के बी इंटू सी के सक्रिय द्रव्यमान गुणित डी के सक्रिय द्रव्यमान के।
तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि इस अभिक्रिया को हम यदि इस प्रकार से लिखें कि यहाँ पर के एफ यानी कि अग्र अभिक्रिया का जो स्थिरांक है वह बटे यदि हो जाए के बी के, तो यहाँ पर हम लिखेंगे ये बराबर हो जाएगा सी के सक्रिय द्रव्यमान गुणित डी के सक्रिय द्रव्यमान बटा ए के सक्रिय द्रव्यमान गुणा बी के सक्रिय द्रव्यमान के। और इस तरह से यहाँ पर ये जो अनुपात या एक्सप्रेशन है यह बराबर हो जाएगा के सी के। तो इस तरह से हम देखें कि जो के सी यहाँ पर जो के सी बराबर हो जाएगा, यहाँ पर सी का सक्रिय द्रव्यमान गुणित डी का सक्रिय द्रव्यमान बटे ए का सक्रिय द्रव्यमान गुणित बी का सक्रिय द्रव्यमान। इस तरह से ये जो पूरा हमें समीकरण दिखाई दे रहा है इसे हम साम्य समीकरण कहते हैं। और इस स्थिति में जो के सी है यह साम्यावस्था स्थिरांक को दर्शाता है। यहाँ पर के के नीचे जो सी लिखा गया है वह यह दर्शाता है कि इस साम्य स्थिरांक को हम सांद्रता या मोलर सांद्रण के रूप में प्रदर्शित करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर जो ये एक्सप्रेशन दिख रहा है सी की सक्रिय द्रव्यमान गुणित डी का सक्रिय द्रव्यमान बटा ए का सक्रिय द्रव्यमान गुणित बी का सक्रिय द्रव्यमान, इसे हम साम्य स्थिरांक व्यंजक कहते हैं। तो इस तरह से यह जो हमें व्यंजक प्राप्त हुआ है उसके आधार पर हम साम्य स्थिरांक को इस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं। किसी भी निश्चित तापमान पर किसी उत्क्रमणीय अभिक्रिया के लिए अग्र अभिक्रिया के वेग स्थिरांक तथा पश्च अभिक्रिया के वेग स्थिरांक के अनुपात को हम साम्य स्थिरांक कहते हैं। या हम इस तरह से भी परिभाषित कर सकते हैं कि स्थिर तापमान पर किसी उत्क्रमणीय अभिक्रिया के लिए साम्यावस्था पर उत्पादों के सक्रिय द्रव्यमानों के गुणनफल तथा अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमानों के गुणनफल का अनुपात उस अभिक्रिया के लिए साम्यावस्था स्थिरांक होता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जब हम इसे परिभाषित कर रहे हैं तो दो तीन चीज़ों को के तरफ हमें ध्यान देना है। यहाँ पर अभिक्रिया निश्चित तापमान पर हो रही है, उत्क्रमणीय हो रही है तथा साम्यावस्था पर ये जो उत्पादों के सक्रिय द्रव्यमानों तथा अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमानों का जो अनुपात दिख रहा है और यह अनुपात केवल साम्यावस्था पर इनके सांद्रताओं के अनुपात को दर्शाता है। यदि हम साम्यावस्था से अलग स्थिति पर यदि हम उत्पादों के सक्रिय द्रव्यमानों और अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमानों के गुणनफल को यदि हम दर्शाएं तो इसका जो अनुपात होगा इसे हम साम्य स्थिरांक नहीं कहेंगे, जबकि इसे हम बल्कि इसे हम सांद्रता भागफल कहते हैं और इसे हम Q के द्वारा दर्शाते हैं। तो इस तरह से जब भी हम Kc के साम्य स्थिरांक की बात करते हैं तो उस समय ये उत्पादों की सांद्रताओं का गुणनफल तथा अभिकारकों की सांद्रताओं का गुणनफल जो दर्शाते हैं वह साम्यावस्था स्थिति पर होता है। तो इस तरह से गुल्डबर्ग एवं बागे के द्वारा यह एक्सप्रेशन साम्य अभिक्रियाओं के लिए साम्यावस्था पर इस प्रकार से एक्सप्रेशन देने का सुझाव दिया गया। इनके सुझाव को और अच्छी तरह से समझने के लिए हम इनके द्वारा किए गए एक प्रयोग पर ध्यान देते हैं। गुल्डबर्ग एवं बागे ने हाइड्रोजन तथा आयोडीन की अलग-अलग सांद्रताओं के साथ कई प्रयोग किए। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इन्होंने कुल छह प्रयोग किए, जिसमें शुरू के जो चार प्रयोग थे उसमें हाइड्रोजन की सांद्रता को स्थिर रखते हुए आयोडीन की सांद्रता को परिवर्तित किया और इनकी अभिक्रिया के फलस्वरूप जब अभिक्रिया में साम्यावस्था स्थापित हो गई उस परिस्थिति में हाइड्रोजन की सांद्रता, आयोडीन गैस की सांद्रता तथा HI उत्पाद जो बन रहा था उसकी सांद्रताओं का अवलोकन किया तथा उन्होंने इस प्रकार से डाटा एकत्रित किया। इसके अलावा जो दो प्रयोग थे उसमें इन्होंने उत्क्र जो प्रतीप अभिक्रिया को लिया, यहाँ पर इन्होंने अभिक्रिया पात्र में हाइड्रोजन आयोडाइड लिया और इस प्रकार से जो इन्होंने साम्यावस्था पर इनकी सांद्रता नोट की और इस तरह से यहाँ पर उन्होंने देखा जो उन्हें प्रायोगिक आंकड़े प्राप्त हुए वहाँ पर उन्होंने देखा कि साम्यावस्था पर हाइड्रोजन गैस की सांद्रता और आयोडीन गैस की सांद्रता ये तो एक दूसरे के बराबर है, लेकिन जो हाइड्रोजन आयोडाइड की सांद्रता है इनकी सांद्रताओं से आधी है। इसके आधार पर उन्होंने साम्य स्थिरांक के लिए जो व्यंजक निकाला वह इस प्रकार से था, Kc is equal to H I की सक्रिय द्रव्यमान बटे H2 के सक्रिय द्रव्यमान इंटू I2 का सक्रिय द्रव्यमान। और इस एक्सप्रेशन पर जब इन्होंने प्राप्त आंकड़ों को रखा और यह Kc का मान ज्ञात किया तो उन्हें Kc का मान स्थिर नहीं हो, प्राप्त हुआ, यानी कि इसमें अलग-अलग मान प्राप्त हुए जो कि नियमानुसार सही नहीं थे। जब इन्होंने देखा कि छह जो इनके केसी के आंकड़े प्राप्त हुए वो बिल्कुल एक दूसरे से भिन्न-भिन्न थे। जैसे पहले प्रयोग के लिए यह 1810, दूसरे के लिए 1610, तीसरे के लिए 1400, फिर 1520, इसके बाद 1970 और अंतिम प्रयोग के लिए 790, जो कि नियमानुसार सही नहीं था।
इसके लिए इन्होंने इस एक्सप्रेशन में कुछ परिवर्तन किया और इसके इसके बाद उन्होंने जो हाइड्रोजन आयोडाइड की जो सक्रिय द्रव्यमान था उसके सक्रिय द्रव्यमान के ऊपर दो घात लगा दिया और इसका वर्ग कर दिया। और इस एक्सप्रेशन के आधार पर जब उन्होंने केसी का मान निकाला तो उन्होंने देखा कि यहाँ पर केसी का मान हर बार नियत था, बहुत कम परिवर्तनों के साथ, जैसे कि पहले के लिए ये 46.4, फिर 46, 47.6, 46.7, 46.9, 46.4 तथा अंत में इन्हें 46.4 प्राप्त हुआ। तो इस तरह से उन्होंने देखा कि इस इस अभिक्रिया का जब उन्होंने जो रासायनिक उत्क्रमणीय अभिक्रिया था उसके साथ कंपेयर किया तो यहाँ पर उन्होंने देखा कि जो हाइड्रोजन आयोडाइड या हाइड्रोजन गैस या आयोडीन गैस के ऊपर जो घातांक थे वह वास्तव में जो संतुलित रासायनिक उत्क्रमणीय समीकरण था उसमें अभिकारकों तथा उत्पादों के सामने लिखे गए रस समीकरण मिति गुणांकों के ही समान थे। तो इस तरह से जो साम्यावस्था स्थिरांक लिखने का जो नियम बना वह यह था कि जब भी हम केसी का व्यंजक लिखेंगे तो उस समय जो भी अभिकारक तथा उत्पाद हैं उनके सक्रिय द्रव्यमानों के ऊपर उस संख्या को घात लगाया जाएगा जो कि उस उत्क्रमणीय संतुलित संतुलित समीकरण में अभिकारकों तथा उत्पादों के सामने रस समीकरण मिति गुणांक लिखे गए हैं। उन्हीं गुणांकों को उनकी अभिकारकों तथा उत्पादों की सक्रिय मात्राओं के ऊपर घात के रूप में लिखा जाएगा। तो इस तरह से यह जो रासायनिक समीकरण था H2 plus I2 is equal to two H I, तो इसके लिए जो साम्य स्थिरांक व्यंजक था यानी कि Kc, ये Kc is equal to था HI के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो बटे H2 का सक्रिय द्रव्यमान गुणित I2 का सक्रिय द्रव्यमान। इसी तरह से आइए हम और कुछ उदाहरण देखते हैं जिसमें हम कुछ उत्क्रमणीय अभिक्रियाओं के लिए साम्य स्थिरांक व्यंजक लिखेंगे। पहला उदाहरण हमारे सामने है, सबसे सरल अभिक्रिया A plus B उत्क्रमणीय C plus D। इसके लिए हम Kc लिखेंगे तो Kc is equal to होगा C की सक्रिय द्रव्यमान गुणित D का सक्रिय द्रव्यमान बटे A का सक्रिय द्रव्यमान गुणित B का सक्रिय द्रव्यमान। इसी तरह से हम दूसरी अभिक्रिया लेते हैं। इस अभिक्रिया में हमने देखा कि सभी के मोलों की संख्या एक है, लेकिन जरूरी नहीं है कि सभी रासायनिक अभिक्रियाओं में मोलों की संख्या एक जैसी हो या एक हो। यहाँ पर अभिकारकों तथा उत्पादों के मोलों की संख्या भिन्न भिन्न हो सकती है। तो इसी तरह से हम यहाँ पर दूसरा उदाहरण ले रहे हैं। दूसरा उदाहरण है ए के ए मोल बी के बी मोल के साथ क्रिया करते हैं तथा सी के सी मोल तथा डी के डी मोल बनाते हैं। इस अभिक्रिया के लिए जब हम साम्य स्थिरांक केसी का एक्सप्रेशन करेंगे, लिखेंगे, तो ये इस प्रकार से होगा। सी के सक्रिय द्रव्यमान की घात सी गुणा डी के सक्रिय द्रव्यमान की घात डी बटे ए की सक्रिय द्रव्यमान की घात ए गुणित बी के सक्रिय द्रव्यमान की घात बी। तो इस तरह से हम यहाँ पर इसको इसको एक्सप्रेशन को लिख सकते हैं। इसी तरह से हम एक और उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर है अमोनिया के चार मोल ऑक्सीजन के पाँच मोल के साथ क्रिया करते हैं तथा नाइट्रिक ऑक्साइड के चार मोल तथा जल के छह मोल बनाते हैं। और इस अभिक्रिया के लिए हमें केसी एक्स का एक्सप्रेस साम्य स्थिरांक व्यंजक को लिखना है। तो इसके लिए केसी का जो मान होगा, यहाँ पर उत्पाद हम देख रहे हैं वो है नाइट्रिक ऑक्साइड तथा जल। तो यहाँ पर नाइट्रिक ऑक्साइड के सक्रिय द्रव्यमान की घात, चूंकि इसके मूलों की संख्या चार है, इसके सामने जो स्टोक्योमेट्रिक गुणांक है वह चार है, इसलिए इसका घात हो जाएगा चार। इसी तरह से जल के सक्रिय द्रव्यमान की घात छः बटे अमोनिया के सक्रिय द्रव्यमान की घात चार तथा ऑक्सीजन के सक्रिय द्रव्यमान की का घात पाँच। तो इस तरह से हम अलग-अलग अभिक्रियाओं के लिए केसी या साम्य स्थिरांक का व्यंजक लिख सकते हैं। और भी उदाहरण हम ले सकते हैं, जैसे यहाँ पर है PCl5 उत्क्रमणीय PCl3 plus Cl2, इसके लिए भी केसी की वैल्यू इस प्रकार से होगी। यहाँ पर केसी का एक्सप्रेशन होगा PCl3 के सक्रिय द्रव्यमान गुणित Cl2 का सक्रिय द्रव्यमान बटे PCl5 का सक्रिय द्रव्यमान। इसी तरह से कैल्शियम कार्बोनेट उत्क्रमणीय कैल्शियम ऑक्साइड प्लस CO2, इस अभिक्रिया के लिए केसी का एक्सप्रेशन इस प्रकार से होगा। यहाँ पर उत्पाद में है कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पर कैल्शियम ऑक्साइड का सक्रिय द्रव्यमान गुणित कार्बन डाइऑक्साइड का सक्रिय द्रव्यमान बटे कैल्शियम कार्बोनेट का सक्रिय द्रव्यमान। इसी तरह से हम अमोनिया निर्माण की विधि का लिख सकते हैं, जिसमें अमोनिया में नाइट्रोजन के एक मोल, हाइड्रोजन के तीन मोलों के साथ क्रिया करते हैं तथा अमोनिया के दो मोल बनाते हैं। और इसके लिए केसी का व्यंजक इस प्रकार से लिखा जाएगा, केसी is equal to ammonia के सक्रिय द्रव्यमान की घात दो बटे यहाँ पर नाइट्रोजन के सक्रिय द्रव्यमान की घात एक या इस एक लिखना आवश्यक भी नहीं होता है। इसके अलावा हाइड्रोजन के सक्रिय द्रव्यमान की घात तीन। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि जो भी रासायनिक संतुलित समीकरण होगा उसमें अभिकारकों तथा उत्पादों के सामने जो स्टोक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट होंगे या रस समीकरण मिति गुणांक होंगे, उनको ही जब हम केसी का एक्सप्रेशन साम्य स्थिरांक व्यंजक लिखते हैं उस समय हम उनके सक्रिय द्रव्यमानों के ऊपर घात के रूप में लिखेंगे। इसके पश्चात हम देखेंगे कि अग्र अभिक्रियाओं तथा पश्च अभिक्रियाओं के जो साम्य स्थिरांक होते हैं, क्या वो एक दूसरे के बराबर होते हैं या उनमें किस प्रकार का संबंध होता है। तो इसके लिए हम एक उदाहरण ले रहे हैं जो सामान्य रासायनिक अभिक्रिया है, उत्क्रमणीय अभिक्रिया A plus B reversible C plus D। इस अभिक्रिया के लिए यदि हम के सी लिखते हैं तो इस प्रकार से होगा, C के सक्रिय द्रव्यमान गुणित D का सक्रिय द्रव्यमान बटे A का सक्रिय द्रव्यमान गुणित B का सक्रिय द्रव्यमान, और इस, इसे हम समीकरण एक मान लेते हैं। अब दूसरी ओर हम यदि प्रतीप अभिक्रिया को लें तो प्रतीप अभिक्रिया में जो अभिकारक होंगे वो C और D होंगे। इसके लिए हम यहाँ पर लिखते हैं जो प्रतीप अभिक्रिया होगी वो होगी C plus D उत्क्रमणीय A plus B। तो यहाँ पर जो KC होगा इसे हम चूंकि ये प्रतीप अभिक्रिया के लिए है इसलिए हम इसको KC डैश के द्वारा रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पर KC dash is equal to हो जाएगा A का सक्रिय द्रव्यमान गुणित B का सक्रिय द्रव्यमान बटे C का सक्रिय द्रव्यमान गुणित D का सक्रिय द्रव्यमान। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो KC और दोनों समीकरणों की तुलना करें तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि KC बराबर है, यहाँ पर जो KC डैश है उसका जो मान है हम देख रहे हैं कि वो उसका उल्टा है, एक्सप्रेशन जो है वो उल्टा है। तो यहाँ पर जो KC बराबर हो जाएगा एक बटे के सी डैश के। दूसरी ओर हम कर सकते हैं कि K C dash is equal to हो जाएगा वन बाई के सी के। तो इस तरह से हम परिभाषित कर सकते हैं कि किसी प्रतीप अभिक्रिया के लिए या उत्क्रम अभिक्रिया के लिए साम्य स्थिरांक केसी का मान उसकी अग्रिम अभिक्रिया के लिए केसी के मान के व्युत्क्रम होता है। और इस तरह से हम देखें कि यहाँ पर कभी भी जो केसी और केसी डैश के आंकिक मान होंगे वो कभी भी एक दूसरे के बराबर नहीं होंगे, ये एक दूसरे से भिन्न होंगे। उदाहरण के लिए हमारे पास एक अभिक्रिया है N2 plus H2 is equal to टू एन एच थ्री. इस अभिक्रिया के लिए यदि हमारे पास साम्य स्थिरांक यानी कि के सी का मान यदि 100 है तो इसके लिए जो प्रतीप अभिक्रिया होगी उसके लिए यानी कि के सी डैश का मान क्या होगा? तो हम जानते हैं कि जो के सी है वो बराबर होगा वन बाय के सी डैश के। तो इस तरह से यहाँ पर हम लेंगे कि जो के सी डैश का मान हो जाएगा वह हो जाएगा K C is equal to one by hundred और इस तरह से जो के सी डैश का मान होगा वह हो जाएगा दस की घात ऋण दो या हम कह सकते हैं शून्य दशमलव शून्य एक। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि अग्र अभिक्रिया के लिए जो साम्य स्थिरांक है या पश्च अभिक्रिया के लिए साम्य स्थिरांक है, दोनों के आंकिक मान जो है वह एक दूसरे से भिन्न होते हैं। इसी तरह से यदि मान लीजिए कभी हम किसी संतुलित उत्क्रमणीय अभिक्रिया के रस समीकरण मिति गुणांकों में परिवर्तन करते हैं तो यह परिवर्तन जब हम साम्य स्थिरांक व्यंजक लिखते हैं उसमें भी दिखाई देना चाहिए। उदाहरण के लिए यदि हमारे पास अभिक्रिया है H2 plus I two is equal to two H I, यदि हम इसके जो साम्य स्थिरांक गुणांक है उसमें दो का भाग दे दें तो इस तरह से हम इसे लिखेंगे half H two plus half I two is equal to H I. तो इस तरह से जब हम इसका साम्य स्थिरांक लिखेंगे तो यह साम्य स्थिरांक के सी, यहाँ पर भी हम इसे डैश के द्वारा दर्शाएंगे, यह के सी is equal to हो जाएगा एच आई की सक्रिय द्रव्यमान बटे एच टू का सक्रिय द्रव्यमान की घात एक बटे दो गुणित आई टू के सक्रिय द्रव्यमान का घात एक बटे दो। इसी तरह से जो के सी होगा, जो इसका मान होगा वह भी हो जाएगा के सी की घात एक बटे दो। इसी तरह से यदि मान लीजिए हम पूरी रासायनिक उत्क्रमणीय जो संतुलित अभिक्रिया है उसको n से गुणा करते हैं तो वहां पर जो हमारा जो के सी होगा उसका भी घात n हो जाएगा। उदाहरण के लिए यदि हम यहाँ पर गुणा कर रहे हैं, हमारे पास अभिक्रिया है, इसी अभिक्रिया को हम लेते हैं H two plus I two is equal to two H I. यदि हम n से गुणा करते हैं तो ये हो जाएगा N H two plus N I two is equal to two N H I. और इस तरह से जब हम इसके लिए के सी का, का एक्सप्रेशन लिखेंगे, साम्य स्थिरांक व्यंजक लिखेंगे, तो यह हो जाएगा एच आई की घात टू एन बटे आई टू की घात एन तथा एच टू की घात एन। और इस तरह से जो साम्य स्थिरांक होगा के सी, उसका के सी का घात हो जाएगा एन। तो इस तरह से हम देखें कि कोई भी उत्क्रमणीय संतुलित समीकरण है उसमें यदि हम उसके स्टॉक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट में कोई किसी भी प्रकार का परिवर्तन करते हैं तो यह परिवर्तन हमें साम्य स्थिरांक व्यंजक का जो एक्सप्रेशन है उसमें भी दिखाई देना चाहिए।
तो इस तरह से हमने यहाँ पर अभी जितने भी साम्य स्थिरांक व्यंजक लिखे हैं विभिन्न अभिक्रियाओं के लिए, उसमें हमने सभी में साम्य स्थिरांक व्यंजक के सी का जो सांद्रण है उसे सांद्रता के रूप में, मोलर सांद्रण के रूप में अभिव्यक्त किया है। लेकिन कभी-कभी जब जो अभिकारक होते हैं या जो अभिक्रिया होती है उसमें सभी अभिकारक या उत्पाद यदि गैसीय अवस्था में होते हैं तो उस स्थिति में हमारे लिए उनकी सांद्रताओं को मोलर सांद्रण में अभिव्यक्त करना की तुलना में उनको उनकी आंशिक दाब के रूप में अभिव्यक्त करना ज़्यादा सुविधाजनक होता है। तो इस तरह से हम कुछ रासायनिक अभिक्रियाओं का उत्क्रमणीय रासायनिक अभिक्रियाओं को लेते हैं और हम देखेंगे कि उनको हम गैसीय रूप में आंशिक दाब के रूप में हम किस प्रकार से अभिव्यक्त कर सकते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पर देखेंगे गैसीय निकाय जो कि सामांगी निकाय होगा, गैसीय निकाय में साम्यावस्था स्थिरांक को किस प्रकार से दर्शाएंगे। तो यहाँ पर हम बताते हैं कि गैसीय निकाय में जो साम्यावस्था स्थिरांक है जिसमें हम उनको आंशिक दाब के रूप में प्रदर्शित करते हैं, वहां पर हम साम्यावस्था स्थिरांक को के पी के द्वारा दर्शाते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पर हमारे पास अभिक्रिया है H two plus I two उत्क्रमणी टू एच आई. इस अभिक्रिया के लिए हम जानते हैं के सी किस प्रकार से लिखा जाएगा। के सी बराबर होगा एच आई की सक्रिय द्रव्यमान की घात दो बटे एच टू का सक्रिय द्रव्यमान गुणित आई टू का सक्रिय द्रव्यमान। इसी तरह से अब यहाँ पर जो एच आई के जो सक्रिय द्रव्यमान है, यदि हम इनको आंशिक दाब के रूप में रिप्रेजेंट करें तो उन्हें इस प्रकार से लिखा जाएगा और यहाँ पर जो के सी है वह के पी के रूप में दर्शाया जाएगा। के पी बराबर यहाँ पर हो जाएगा ये आंशिक दाब एच आई का आंशिक दाब की घात दो बटे एच टू के आंशिक दाब गुणा आई टू का आंशिक दाब। तो इस तरह से हम यहाँ पर इसको लिखेंगे। यहाँ पर हम और उदाहरण लेते हैं, जैसे सामान्य जो अभिक्रिया होगी A plus B is equal to C plus D. इसके लिए हम के सी लिखते हैं, C का सक्रिय द्रव्यमान गुणित D का सक्रिय द्रव्यमान बटे A का सक्रिय द्रव्यमान गुणित B का सक्रिय द्रव्यमान। इसके लिए जब हम के पी लिखेंगे तो इस प्रकार से लिखेंगे, C का आंशिक दाब गुणित P का D का आंशिक दाब बटे ए का आंशिक दाब गुणित बी का आंशिक दाब। इसी तरह से दूसरी अभिक्रिया हम ले रहे हैं, यहाँ पर है हमारे पास ए के ए मोल यदि बी के बी मोल के साथ क्रिया करते हैं और सी के सी मोल तथा डी के डी मोल बनाते हैं। इस अभिक्रिया के लिए हम जानते हैं कि के सी बराबर होता है सी का सक्रिय द्रव्यमान की घात सी गुणा डी का सक्रिय द्रव्यमान की घात डी बटे ए का सक्रिय द्रव्यमान की घात ए गुणा बी का सक्रिय द्रव्यमान की घात बी। और इसी को जब हम के पी के रूप में प्रदर्शित करेंगे तो हम इस प्रकार से लिखेंगे, सी के आंशिक दाब की घात सी गुणित डी के आंशिक दाब की घात डी बटे ए के आंशिक दाब की घात ए गुणित बी के आंशिक दाब की घात बी। और यहाँ पर जो आंशिक दाब है उसे हम जो भी अभिकारक या उत्पाद है उसके सामने लिखकर दर्शाएँगे। तो यहाँ पर इसको P से रिप्रेजेंट करेंगे और इस तरह से हम किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के लिए या जो गैसीय अभिक्रिया होगी उसके लिए हम Kp को दर्शा सकते हैं। यहाँ पर देखा जाता है कि बहुत सारी रासायनिक अभिक्रियाएँ होती हैं, वहाँ पर के सी और के पी का मान बराबर होता है, लेकिन यह हमेशा जरूरी नहीं है। इसीलिए हमें के सी और के पी में किस प्रकार का संबंध होता है ताकि हम यदि हमारे पास K की वैल्यू है तो उसे Kp में या Kp की वैल्यू है तो उसे Kc की वैल्यू में परिवर्तित कर सकें। तो इसलिए हमें Kc और Kp के बीच जो संबंध है उसे जानना आवश्यक है। तो आइए जानते हैं कि Kp तथा Kc में किस प्रकार का संबंध होता है। इसे समझने के लिए फिर से हम बिल्कुल सरल सी उत्क्रमणीय अभिक्रिया को लेते हैं, जिसमें कि ए के ए मोल, बी के बी मोल से क्रिया कर रहे हैं और सी के सी मोल तथा डी के डी मोल बनाते हैं। इस अभिक्रिया के लिए जब हम केसी लिखेंगे तो हमें पता है यहाँ पर होगा सी का सक्रिय द्रव्यमान की घात सी गुणित डी का सक्रिय द्रव्यमान की घात डी बटे ए का सक्रिय द्रव्यमान की घात ए गुणा बी का सक्रिय द्रव्यमान की घात बी। अब इस समीकरण में इसी के लिए यदि हम केपी लिखते हैं तो ये होता है यहाँ पर सी के आंशिक दाब की घात सी गुणित डी के आंशिक दाब की घात डी बटे ए के आंशिक दाब की घात ए गुणित बी के आंशिक दाब की घात बी। अब इस समीकरण के आधार पर आगे हम देखेंगे, हमने देखा है आदर्श गैस समीकरण, और आदर्श गैस समीकरण में हम जानते हैं यह होता है P V is equal to N R T. इसी में यदि हम जो आयतन है उसे मोलों की संख्या के नीचे ले आए, यानी कि P बराबर हम लिख सकते हैं N by V R T, और ये जो N by V है वो दर्शाता है कि निश्चित आयतन में मोलों की कितनी संख्या घुली हुई है, यानी कि यह यहाँ पर सांद्रता को दर्शाता है। इस तरह से हम N by we के स्थान पर C यानी कि मोलर सांद्रता को भी लिख सकते हैं। इसलिए हमें जो नया एक्सप्रेशन प्राप्त होगा वो हो जाएगा P is equal to C R T. तो यहाँ पर जो C है वह सांद्रता को अभिव्यक्त कर रही है। इस तरह से यदि हम जो KP वाला जो हमारा व्यंजक है उसमें अब जो PC की घात C गुणित PD की घात D, ये जो एक्सप्रेशन हमें दिख रहा है इसमें हम P का वैल्यू रखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है PC की घात C, यहाँ पर यदि हम इसकी जगह पर P के स्थान पर सी आर टी लगते हैं तो यहाँ पर हमारे पास प्राप्त हो जाएगा C की घात C into R T की घात C। इसी तरह से यहाँ पर जो पी डी की घात डी है उसके लिए जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी डी की घात डी इंटू आर टी की घात डी। इसी तरह से जो पी ए की घात ए है वहां पर उसकी जगह हो जाएगा ए की घात ए गुणित आर टी की घात ए। इसी तरह से यहाँ पर जो अंत में पी बी की घात बी है उसकी जगह पर हो जाएगा बी की घात बी इंटू आर टी की घात बी। तो इस तरह से हमें एक नई वैल्यू प्राप्त होती है और इन सभी वैल्यू को अब हम जो के पी है उसमें रखते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे के पी is equal to, तो यहाँ पर हमने जो भी हमारा व्यंजक था वहाँ पर P का वैल्यू हमने रख दिया है और इस तरह से हमें जो नया मान प्राप्त होगा वो हो जाएगा K P is equal to C की मोलर सांद्रता की घात C into R T की घात C गुणित डी की मोलर सांद्रता या सक्रिय द्रव्यमान की घात डी गुणित आर टी की घात डी बटे ए की मोलर सांद्रता की घात ए गुणित आर टी की घात ए गुणित बी की मोलर सांद्रता की घात बी गुणित आर टी की घात बी। तो इस तरह से एक्सप्रेशन यहाँ पर प्राप्त हुआ है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो अभिकारकों और उत्पादों की सांद्रताएं हैं उनको अलग कर लेंगे। तो इस तरह से हमें प्राप्त होगा K P is equal to C की सक्रिय द्रव्यमान की घात सी गुणित डी का सक्रिय द्रव्यमान की घात डी बटे ए का सक्रिय द्रव्यमान की घात ए गुणित बी का सक्रिय द्रव्यमान की घात बी। साथ ही साथ यहाँ पर गुणा के रूप के बाद हमें मिलेगा, क्योंकि हमने यहाँ पर आर टी को अलग कर लिया है तो यहाँ पर प्राप्त होगा आर टी की घात सी इंटू आर टी की घात डी बटे आर टी की घात ए इंटू आर टी की घात बी। अब यहाँ पर हम देखें कि जो के पी is equal to हमने लिखा है सी की घात सक्रिय द्रव्यमान की घात सी, और ये जो व्यंजक है ये व्यंजक बराबर होता है के सी के। तो इस तरह से हम फिर से एक नया एक्सप्रेशन हमें मिला। अब ये हो जाएगा K P is equal to K C, यहाँ पर हमने पूरी वैल्यू रख दी है के सी, और ये गुणा हो जाएगा। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो आर टी की घात सी है और आर टी की घात डी है, तो यहाँ पर भी आर टी को हम कॉमन ले लेते हैं और इस तरह से लिखते हैं आर टी की घात सी प्लस डी, क्योंकि जब आधार समान होते हैं तो घात आपस में जुड़ जाते हैं। तो बटे में हो जाएगा आर टी की घात ए प्लस बी। इस प्रकार का एक्सप्रेशन हमें मिला है। और यदि हम नीचे आर टी की घात ए प्लस बी को ऊपर ले आते हैं तो इस प्रकार से हमें जो समीकरण मिलेगा वो इस प्रकार से हो जाएगा K P is equal to K C R T की घात C plus D minus A plus B.
और इस तरह से यहाँ पर जो हमें ये घात मिल रहा है C plus D minus A plus B, इसके लिए हम डेल एन का उपयोग करेंगे। यानी कि यहाँ पर जो डेल एन है वह क्या दर्शाता है? वह यह दर्शाता है कि उत्पादों के मोलों की संख्या तथा अभिकारकों के कुल मोलों की संख्या के अंतर को दर्शाता है। तो साम्यावस्था में उत्पादों के मोलों की संख्या तथा अभिकारकों के मोलों की संख्या के अंतर को हम यहाँ पर डेल्टा एन के रूप में लिखते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर जो हमें एक्सप्रेशन मिल रहा है वो यह दर्शाता है कि Kp और Kc में किस प्रकार का संबंध होता है। इसलिए यदि हमें Kp की वैल्यू प्राप्त हो तो उसे हम Kc में परिवर्तित कर सकते हैं, या फिर Kc की वैल्यू यदि पता है तो हम उसमें उसे Kp की वैल्यू में परिवर्तित कर सकते हैं। यहाँ पर हम ध्यान देंगे कि जो दाब है वह या तो वन बार या तो फिर वन एटीएम यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर में प्रदर्शित किया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर जो सांद्रता होती है उसे हम मोल प्रति लीटर में प्रदर्शित करेंगे। अब यहाँ पर हम कुछ अभिक्रियाओं के उदाहरण लेते हैं और तथा उनकी उस अभिक्रिया के लिए केपी और केसी में संबंध प्रदर्शित करते हैं और देखते हैं कि क्या किन परिस्थितियों में क्या किन अभिक्रियाओं के लिए इनके मान बराबर होते हैं। तो यहाँ पर हम पहला उदाहरण ले रहे हैं। सबसे जो जानी पहचानी हमारी उत्क्रमणीय अभिक्रिया है वह है H2 plus I to उत्क्रमणी 2HI। इस अभिक्रिया के लिए सबसे पहले हम निकालेंगे डेल्टा एन का मान। डेल्टा एन के मान में हमने बताया है कि यह है C plus D minus A plus B, यानी कि जो साम्यावस्था में जो उत्पाद है उनके मोलों की संख्या माइनस यहाँ पर अभिकारकों के मोलों की संख्या। तो यहाँ पर दिख रहा है कि उत्पाद के मोलों की संख्या दो है तथा यहाँ पर अभिकारक दो है और उनकी संख्या एक एक है, इसलिए कुल मोलों की संख्या हो गई दो, यानी कि यहाँ पर जो डेल्टा एन का मान हो जाएगा वो two minus two is equal to zero. तो इस तरह से अब इस जो घात डेल्टा एन का मान हम अपने इक्वेशन में रखते हैं। यहाँ पर जो हमारा केपी और केसी के संबंध वाला इक्वेशन है वह है K P is equal to K C R T की पावर जीरो। यहाँ पर डेल्टा एन की जगह पर हमने जीरो रख दिया है और इस तरह से हम जानते हैं जिस भी मान के ऊपर जीरो घात होता है उसका मान इकाई हो जाता है। और इस तरह से यहाँ पर जो सम, हमें संबंध प्राप्त होगा वो होगा K P is equal to K C, यानी कि यहाँ पर इस अभिक्रिया के लिए के सी और के पी की वैल्यू समान है। इसी तरह से यहाँ पर हम दूसरा उदाहरण ले रहे हैं, ये अमोनिया के निर्माण की हैबर विधि, जिसमें कि अभिक्रिया होती है N2 plus three H two उत्क्रमणी 2NH3। इस अभिक्रिया में भी हम डेल्टा एन का मान निकालते हैं और डेल्टा एन का मान में हम देखेंगे कि यहाँ पर उत्पादों की मोलों की संख्या दो है, जबकि अभिकारकों की मोलों की संख्या चार, नाइट्रोजन के एक मोल और हाइड्रोजन के तीन मोल। और इस तरह से यहाँ पर जो डल एन है उसका मान हो जाता है माइनस टू और इस माइनस टू वैल्यू को हम यहाँ पर समीकरण में रखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा K P is equal to K C R T की घात माइनस टू। और इस तरह से यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर जो के पी की वैल्यू है वह के सी की वैल्यू से कम आएगी, क्योंकि यहाँ पर जो घात दिख रहा है आर टी के ऊपर जो घात है वो नेगेटिव है। इसी तरह से दूसरा एक और समीकरण हम लेते हैं, यह है P C L five उत्क्रमणी P C L three plus C L two. इस समीकरण के लिए जब हम डेल्टा एन का मान निकालते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं जो उत्पाद है उसके मोलों की संख्या दो है तथा जो अभिकारक हैं उनके लिए यहाँ पर मोलों की संख्या एक है और इस तरह से डेल्टा एन का मान आ जाता है एक। और यहाँ पर K P is equal to हो जाएगा के सी आर टी की घात एक और इसलिए यहाँ पर जो घात है वह धनात्मक है और इस स्थिति में यहाँ पर जो के पी का वैल्यू है अब अधिक हो जाएगा के सी के वैल्यू से। इस तरह से हम देखें कि भिन्न-भिन्न अभिक्रियाओं के लिए हम के सी और के पी की वैल्यू में संबंध प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि के सी और के पी के मात्रक क्या होते हैं। यहाँ पर क्योंकि हम जानते हैं कि जो के सी जब हम रिप्रेजेंट करते हैं तो वहाँ पर हम सी दर्शाता है कि यहाँ पर हम इसे सांद्रता के रूप में प्रकट कर रहे हैं, प्रदर्शित कर रहे हैं और सांद्रता को हम यहाँ पर प्रदर्शित करेंगे मोल प्रति लीटर में। इसी तरह से जो के पी होगा वहाँ पर जो दाब होगा, आंशिक दाब होगा, उसको हम प्रदर्शित करेंगे atmospheric pressure, one atmospheric pressure या एटीएम के रूप में। तो यहाँ पर जो भी यहाँ पर जो यदि हम लिखते हैं जैसे कि केसी का मात्रक क्या होगा, केसी का मात्रक बराबर होगा मोल प्रति लीटर की घात डेल्टा एन। इसी तरह से केपी का मात्रक क्या होगा, एटीएम की घात डेल्टा एन। यहाँ पर हम बता दें कि जो डेल्टा एन है वह मोलों की संख्या, उत्पाद के मोलों की संख्या माइनस अभिकारकों की मोलों की संख्या को दर्शाता है। तो इस आधार पर हम किसी भी अभिक्रिया के लिए, भिन्न-भिन्न अभिक्रिया के लिए केपी के मात्रक तथा केसी का मात्रक क्या होगा यह ज्ञात कर सकते हैं। हम सबसे पहले उदाहरण लेते हैं अभिक्रिया H2 plus I to उत्क्रमणी 2HI की। इस अभिक्रिया में जो केसी का मात्रक होगा, क्योंकि यहाँ पर सांद्रता के रूप में व्यक्त कर रहे हैं तो केसी बराबर होता है मोल प्रति लीटर, और चूंकि यहाँ पर डल एन का मान जीरो आ रहा है इसलिए इस अभिक्रिया के लिए केसी का कोई मात्रक नहीं होगा। इसी तरह से यहाँ पर एक और उदाहरण हम ले रहे हैं, N two O four is equal to two N O two. इस अभिक्रिया के लिए यदि हम डल एन निकालते हैं तो ये मान आता है, क्योंकि उत्पादों के मोलों की संख्या दो तथा अभिकारकों के मोलों की संख्या एक है, इसलिए यहाँ पर डल एन का मान आता है एक। यानी कि जब हम इसका केसी का मात्रक निकालेंगे तो वो हो जाएगा मोल प्रति लीटर की घात एक, यानी कि इस अभिक्रिया के लिए केसी का मात्रक होगा मोल प्रति लीटर। इसी तरह से जब हम केपी का वैल्यू निकालेंगे, केपी का मात्रक निकालेंगे तो वो हो जाएगा एटीएम की घात एक, यानी कि यहाँ पर जो मात्रक होगा वो होगा वन एटीएम, यानी कि एक वायुमंडलीय दाब। इसी तरह से हम अमोनिया के निर्माण की विधि भी ले सकते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं N two plus three H two उत्क्रमणी to N H three. इस अभिक्रिया के लिए यदि हम केसी का मात्रक निकालेंगे तो यहाँ पर हम जानते हैं कि जो डल एन का मान होता है वह माइनस टू आता है, और इसलिए जो केसी का मान हो जाएगा वह होगा मोल प्रति लीटर की घात माइनस टू। और इस स्थिति में यहाँ पर हम लिख सकते हैं, यहाँ पर या इसी को दूसरे रूप में हम लिख सकते हैं मोल की घात टू इंटू लीटर की घात माइनस टू, या दूसरे शब्दों में हम लिख सकते हैं लीटर बटे मोल की घात टू। इसी तरह से केपी के लिए वैल्यू हो जाएगी, इसमें केपी की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर एटीएम की घात माइनस टू, या जो केपी का मात्रक होगा वो हो जाएगा यहाँ पर एटीएम की घात माइनस टू। तो इस तरह से हम विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए केसी और केपी के मात्रक ज्ञात कर सकते हैं, जो कि अभिक्रिया के मोलों की संख्या पर यानी कि डेल्टा एन के मान पर निर्भर करते हैं।